नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सारे लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की क्लास में 7 दिन में 7 दिन 7 मॉक टेस्ट पेपर में हम आज दूसरे दिन पे पहुंच चुके हैं। दूसरा पेपर आज हम सॉल्व करने वाले हैं। एक बार मुझे फटाफट बता दीजिए, क्या मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर आ रही है? सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? Sai Sandeep, maths, Pooja, Shivani, alone girl, walker, Anuj, Khushi, Khushboo, Kishan, Mausam, Sai Sandeep, Brahman, Shivansh, सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? एक बार फटाफट बताइए। तो आज का सेशन हम स्टार्ट करेंगे बिना किसी देरी के। एक बार फटाफट बता दो सारे दोस्त कैसे हो, क्या हाल चाल आप लोगों के? ठीक है भाई, तो आज दोस्तों हम स्टार्ट करने वाले हैं पेपर नंबर 2। कौन सा पेपर नंबर 2 आज हम सॉल्व करने वाले हैं और आशा करता हूं कि आप सारे लोग बिल्कुल बेहतरीन तरीके से तैयार होंगे पेपर नंबर 2 के लिए। बताओ एक बार फटाफट, तैयार हो नहीं हो? एक बार फटाफट बता दो, तैयार हो या नहीं हो? और तैयार नहीं भी होगे तब भी तो पढ़ना तो है ही। तो भाई साहब आज हम पेपर नंबर 2 पे पहुंच चुके हैं और पेपर नंबर 1 को हमने बहुत ही बेहतरीन तरीके से सॉल्व किया था दोस्तों। आज बारी है पेपर नंबर 2 की। पेपर नंबर 2 को भी हम बहुत बेहतरीन तरीके से सॉल्व करने वाले हैं। तो एक बार फटाफट बताओ, क्या आप सारे लोग तैयार हैं? अगर तैयार हैं तो आज का सेशन हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के। और पहला सवाल आ चुका है आपके स्क्रीन पे, एक बार फटाफट इस सवाल का आंसर निकालने की कोशिश करो। फटाफट कोशिश करिए इस सवाल का उत्तर निकालने की, क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है भाई, फटाफट बताओ क्या आने वाला है इस सवाल का उत्तर। एक बार फटाफट सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे भाई, बोलो क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर। फटाफट बताइए, सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे इस सवाल का उत्तर निकालने की कोशिश जरूर से जरूर करेंगे। ठीक है भाई, सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की। देखो बोला गया 22 जुलाई 1969 को, 22 जुलाई 1969 को दोस्तों अगर कौन सा दिन है, ट्यूसडे है, तो आपसे पूछा गया है कि 6 अगस्त 1985 को कौन सा दिन होगा। ठीक है भाई, अब जरा देखो 69 से 85 कितने साल का अंतर है, तो आप कहोगे 69 6 75, और 10 85, 16 साल का अंतर है। और बताओ लीप ईयर कितने बनेंगे? आप कहोगे सर 72, 76, 80 और 84, 4 लीप ईयर बनेंगे। 16 और 4 20, 20 को डिवाइड किया 7 से, रिमाइंडर कितना आया? 6 आ गया, तो ऊपर प्लस में 6 लिख दिया। अब यहां देखो जुलाई में 9 दिन बचे और अगस्त में 6 दिन, 9 और 6 15, 15 को डिवाइड किया 7 से तो रिमाइंडर कितना आया? 1, तो यहां भी प्लस में 1, 6 और 1 कितना हुआ? 7, 7 को वापस 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा? 0, और 0 आएगा तो चाहे आप ट्यूसडे में 0 जोड़ो चाहे घटाओ, आंसर क्या आने वाला है? ट्यूसडे ही आने वाला है। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। बताओ कितने लोगों ने ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर दिया था? 90% लोगों ने। महाराज धीराज, शिवांश, तनु, घसीटाराम, मिस जैन, स्नेहा, मौसम, अयान, योगेंद्र, आयशा और इसी तरीके से कुल 50 लोगों ने इस सवाल का सही आंसर दे दिया है। बहुत शानदार परफॉर्मेंस आपका पहले ही सवाल में, बहुत ही बेहतरीन। इसका मतलब आपने कैलेंडर बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया है दोस्तों, और अब कैलेंडर में आपको कोई दिक्कत नहीं आ रही है। ठीक है भाई, अगला सवाल आपके सामने है प्यारे दोस्तों, जरा इस क्वेश्चन का भी आंसर निकालिए क्या आने वाला है। फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। जल्दी जल्दी ट्राई करो भाई, सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। क्या आएगा इस सवाल का आंसर? बोला क्या गया है कि किंगडम शब्द के प्रत्येक अक्षर वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित करने हैं। इस प्रकार बने नए अक्षर समूह में बाएं से चौथे अक्षर और दाएं से दूसरे अक्षर के बीच अंग्रेजी वर्णमाला श्रृंखला में कितने अक्षर आएंगे, यह बात आपसे पूछी गई है। सबसे पहले आपको किंगडम एक वर्ड है, इसको अल्फाबेटिकली अरेंज करना है। क्या करना है? Alphabetically arrange. तो आपने कहा सर 11, 9, 14, 7, 4, 15 और 13 नंबर लिख देते हैं तो अल्फाबेटिकली अरेंज करना आसान होगा। सबसे पहले 4 आएगा, फिर 7 आएगा, फिर 9 आएगा, फिर 11 आएगा, फिर 13 आएगा, फिर 14 आएगा, फिर 15 आएगा। या आप भर दो, डी आएगा, जी आएगा, आई, फिर के, फिर एम, फिर एन और फिर ओ। ठीक है भाई, अब आपसे क्या बोला गया है प्यारे दोस्तों, जरा देखो। बोला गया है कि बाएं से चौथा अक्षर 1 2 3 4, बाएं से चौथा अक्षर और दाएं से दूसरा अक्षर 1 और 1 2। पूछा गया है कि के और एन के बीच में अल्फाबेट में कितने लेटर आते हैं। आप कहोगे सर एल आता है और एम आता है। कितने आते हैं बाबू? 2 आते हैं। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी। बोलो क्लियर है? आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी आएगा। ठीक है भाई, 57% लोग, भाई इतने कम क्यों हो गए भाई? 57% लोगों ने आंसर दिया। प्रियांशु, संदीप, हेमंत, अजीत, आयशा, सोनू, मौसम, स्वाति, एलोन, साहिल और इसी तरीके से मात्र 26 लोगों ने ही क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। ठीक है भाई, मात्र 26-36 लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया था। और बताओ के और एम के बीच में कितने लेटर आते हैं? आपको कहोगे सर एल और एम आते हैं, तो 2 ही लेटर तो आते हैं। क्लियर है भाई? क्लियर है?
क्वेश्चन में से ही बताना नहीं था, सबसे पहले इसको अल्फाबेटिकली अरेंज करना था। क्या ये अल्फाबेटिकली किंगडम के सारे लेटर क्या अल्फाबेटिकली अरेंज्ड हैं? आप कहोगे सर अरे अल्फाबेटिकली अरेंज्ड नहीं है। अगर अल्फाबेटिकली अरेंज्ड नहीं है तो सबसे पहले उसको अरेंज करना है और अरेंज करने के बाद बताना है। ठीक है भाई, अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालो, फटाफट ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। करिए भाई, फटाफट ट्राई करिए, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। बोला गया दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आना चाहिए। यह आपसे पूछा गया है कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। और एक बार सारे दोस्त अपने दोस्तों को बुला लो, एक बार जो भी मेरे भूले भटके दोस्त कहीं गायब हो चुके हैं उनको बुलाओ, बोल दो क्लास स्टार्ट हो चुकी है। देखते हैं कितने लोग कितने लोगों को बुला पाते हैं। बताओ भाई, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलो। आप कहोगे सर 273 से 263 माइनस में 10 हुआ, ये क्या हुआ माइनस में 15 हुआ, यहां पे क्या होगा माइनस में सर 20 होगा, 20 माइनस करेंगे तो 228 आएगा, और 228 में से माइनस में अगर 25 करेंगे तो 203 आएगा। आंसर आएगा option number C, 228 is the correct answer. Option number C आपके सवाल का बिल्कुल सत्य उत्तर है। 96% लोगों ने आंसर दिया। संदीप, शिखा, शिवांश, घसीटाराम, आदित्य, वैष्णवी, अजीत, तनु, अनुज, स्नेहा और इसी तरीके से कुल 64 लोगों ने इस बार सवाल का सही उत्तर दिया है। देखो 64 लोगों ने, 64 लोगों ने क्वेश्चन का बिल्कुल बेहतरीन आंसर दिया है, लेकिन पसंद सिर्फ 37 लोगों ने किया है। ठीक है भैया, पसंद सिर्फ कितने लोगों ने किया है? 37 लोगों ने। देख रहे हो। चलो अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, जरा इस सवाल का उत्तर बताओ क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर, फटाफट बताइए, इस सवाल का उत्तर बताइए क्या आने वाला है। करिए ट्राई भाई फटाफट सारे के सारे लोग, बोलो क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बोला आपसे क्या गया है कि डी, जी, जे और एच को कोड किया जाता है LORP से। प्लेस वैल्यू का गेम है 4, 7, 10, 8 और 12, 15, 18 और 16। 4 से 12 प्लस में 8, 7 से 15 प्लस में 8, 10 से 18 प्लस में 8, 8 से 16 प्लस में 8, सब में 8 8 8 जुड़ रहा है। तो आपसे पूछा किसके बारे में गया है? ILOM।
9, 12, 15 और 13। अगर मैं इन सब में 8 जोड़ दूं तो मेरे प्यारे दोस्तों आप बताओ 9 और 8 17, 17 पे क्या आता है Q, 12 और 8 20, 20 पे आता है T। इसी से आंसर आ सकता है क्या? नहीं। 15 और 8 कितना होगा 23, 23 पे आता है W, और 13 और 8 21, 21 पे आता है U। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या आएगा दोस्तों? Option number B is the correct answer. B आपके सवाल का सही आंसर है। 82% लोगों ने आंसर दिया। संदीप, मंथन, अनस, अनुज, वॉकर, प्राची, विवेक, शिखा, देवेश, विजेंद्र, स्नेहा और इसी तरीके से कुल 57 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त। ठीक है भैया, क्लियर? फटाफट बताओ, अगर क्लियर है तो अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, जरा इस सवाल का उत्तर भी निकाल दो फटाफट। क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का भी आंसर बताओ एक बार, सारे के सारे दोस्त बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। करिए भाई ट्राई। मैं आज की क्लास में देखना चाहता हूं कि 100 से ऊपर लोग सवाल का सही आंसर दे रहे हो, 100 से ऊपर लोग सवाल का सही आंसर दे रहे हों। जितने लोग देख रहे हैं कम से कम उतने लोग आंसर तो दे दो। बोला आपसे क्या गया है, SFBV का कोड किया जाता है HUY और E से। ठीक है, ये 19 है, ये 6 है, ये 2 है, ये 22 है, और ये 8 है, ये 21 है, ये 25 है और ये 5 है। 19 से 8 तो ये क्या हुआ, माइनस में 11 है। 6 से 21 माइनस में 15, 2 से 25 माइनस में 23। ये कोई लॉजिक तो बन नहीं रहा है, लेकिन मुझे ये पता चल गया कि S और H क्या है एक दूसरे के अपोजिट, F और U क्या है एक दूसरे के अपोजिट, B और Y bye एक दूसरे के अपोजिट, और V और E एक दूसरे के अपोजिट। तो आपसे किसके बारे में पूछा गया है, QJ, sorry आपसे पूछा गया which of the option is CKSW, CKSW का कोड। तो आपको बताना है 3 का उल्टा 24, 11 का उल्टा 16, 19 का उल्टा 8 और 23 का उल्टा 4। अंतिम में डी आना चाहिए, एक ही ऑप्शन में है और वो है ऑप्शन नंबर सी में। तो आंसर क्या आएगा, option number C is the correct answer. ठीक है भैया, आंसर क्या आने वाला है, ऑप्शन नंबर सी। महाराज धीराज, शिखा, विवेक, मंटन, सृष्टि, अनुज, मैथ्स, खुशी, अनस, स्नेहा, विजेंद्र, रितु और इसी तरीके से कुल 68 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। ठीक है भाई, आज बारिश हो रही है हल्की फुल्की, मजेदार माहौल बन गया है। अगला सवाल आपके सामने है, एक बार इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर, फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आएगा।
बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट सारे के सारे दोस्त ट्राई करिए। इंदर कह रहे हैं सर रोमांटिक माहौल है, आपके लिए कौन सा रोमांस है बताओ? कमरे में बैठना है, इंटरनेट का इस्तेमाल सिर्फ पढ़ने लिखने की चीजों के लिए करना है, उसमें कौन सा रोमांस हो जाएगा? बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलो भाई। देखो 1 2 3 4 4 पे 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 4 4 पे हमने तोड़ दिया। पहले में 2 है, फिर ये 4 है, फिर ये 6 है। ये कंफर्म बात है कि 5 होगा, ये कंफर्म बात है कि 3 होगा। बोलो हाँ है ना? 3 पे क्या आता है सी, और 5 पे क्या आता है ई। अब मैं ये कह सकता हूं ना कि सेकंड लेटर ई होना चाहिए और फोर्थ लेटर, सॉरी सेकंड लेटर क्या होना चाहिए, सी होना चाहिए, और फोर्थ लेटर क्या होना चाहिए, ई होना चाहिए। किस ऑप्शन में सेकंड लेटर सी है, फोर्थ लेटर ई है? सी ई यहां पे है नहीं, यहां सी, यहां लेकिन एफ है, ये भी गलत, यहां सी और यहां ई नहीं है, गलत। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। ज्यादा चेक करने की जरूरत ही नहीं, ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर था। ठीक है भाई, मात्र 18% लोगों ने आंसर दिया है, बी ऑप्शन देने वाले 56% लोग हैं। ठीक है भाई, विवेक, हेमंत, सृष्टि, दरकेश, अजीत, सिब्बू, आभा, स्नेहा, वैष्णवी, सोनू, अनस और देवदत्त, 12 लोगों ने मात्र सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भैया, अरे क्लियर है, बोलो। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप सिर्फ ऑप्शन पे आपकी नजरें होंगी तो आप चंद सेकंड में इन सवालों के उत्तर निकाल सकते हैं बड़े आराम से। ठीक है भाई, अगला सवाल दोस्तों आपके सामने है, जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करो, फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। बोलो भाई, आपसे बोला क्या गया है कि प्लस और माइनस को आपस में बदल दिया जाए और इनटू और डिवाइड को आपस में बदल दिया जाए तो इक्वेशन का मान क्या होगा। आपसे यही तो पूछा गया है, इक्वेशन का मान क्या होगा। बोलो भाई। देखो डिवाइड की जगह 63, डिवाइड की जगह इंटू 3, प्लस की जगह माइनस 14, इंटू की जगह डिवाइड 7, माइनस की जगह प्लस 16। अब आपने कहा कि ये सर हो गया 189 माइनस 2 और प्लस में 16, तो आपने अगर 16 में से 2 ही माइनस कर दिया तो 14 आया, 199 और 4 203। उत्तर क्या आएगा, 203 आएगा। बोलो हाँ कि ना?
उत्तर क्या आएगा? 203 आएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का सही आंसर होगा, option number C. Vaishnavi, Amit, Hemant, Love, Sneha, Khushi, Srishti, Yogendra, Ritu, Shantilal और इसी तरीके से कुल 61 लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। ठीक है भाई, अरे क्लियर है? फटाफट बोल तो दो एक बार, क्लियर है नहीं है? बोलो भाई, क्लियर है? चलो अगर क्लियर है तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है प्यारे दोस्तों, जरा इस क्वेश्चन का भी आंसर निकाल दो एक बार फटाफट। क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर, फटाफट बताओ। इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए सारे दोस्त, बोलो भाई इस क्वेश्चन का आंसर। आपने कहा कि सर सबसे पहले कागज को ऐसे मोड़ा, फिर कागज को ऐसे मोड़ा, यहां ये आकृति काट दी, तो ये इसका वाटर इमेज बनेगा कुछ इस तरीके से, और ये इसका मिरर इमेज ही बनेगा कुछ इस तरीके से। ठीक है भाई, और ये इसका क्या बन जाएगा, वाटर इमेज बनेगा कुछ इस तरीके से। तो आपके सामने ये कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है? ऑप्शन नंबर डी में। Right answer is option number D. Right answer क्या है? ऑप्शन नंबर डी है। 84% लोगों ने आंसर दिया। वैष्णवी, साहिल, हेमंत, प्राचीन, नेहा, स्नेहा, वॉकर, किशन, विजेंद्र, सृष्टि और इसी तरीके से कुल 64 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। ठीक है भैया, अरे क्लियर? अगर क्लियर है तो अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ जरा एक बार फटाफट, क्या आने वाला है। इस सवाल का भी उत्तर बता दो एक बार फटाफट, क्या आने वाला है। इस आकृति का मिरर इमेज बताना है, फटाफट बताइए। इस आकृति का मिरर इमेज बताना है। सबसे पहले तो इसका मुंह बनेगा, उसके बाद ये शरीर है। अब ये सारे ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। एक चीज ध्यान से समझिएगा कि ये वाला जो पोर्शन है ना, ये वाला जो पोर्शन है वो इस साइड आके कुछ इस तरीके से बनना चाहिए। ठीक है भाई, तो आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि बी में तीर उल्टा है और इसमें सीधा है, तो ये तीर जो है ना मिरर के पास आना चाहिए, मिरर से दूर नहीं जाना चाहिए। ठीक है भाई, तो आंसर ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का है। आंसर क्या है? Option number C. Priyanka, Vaishnavi, Walker, Vijendra, Seema, Mantan, Diksha, Khushi, Ayan, Sneha और इसी तरीके से कुल 64 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल दोस्तों आपके सामने है, जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करो फटाफट। इस सवाल का उत्तर बताइए क्या आने वाला है, करिए भाई ट्राई। इस क्वेश्चन का आंसर ट्राई करो भाई, क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर।
बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? फटाफट बताओ। सारे दोस्त ट्राई करेंगे, इस सवाल का उत्तर निकालने की कोशिश करेंगे। और मजे की बात है कि कुल 138 मतलब 150 के आसपास लोग देख रहे हैं, लेकिन मात्र 50 लोगों ने पसंद किया है। और देखते डेली हैं, आंसर सारे देते हैं, मतलब जितने आंसर दे रहे हैं ना यहां पोल में, उससे कम पसंद करने वाले लोग हैं। देख रहे हो आजकल कतई बेहतरीन माहौल है भाई, उसमें से एक ने घटा भी दिया। <laughs> बोलो भाई, आपसे बोला क्या गया है, वे का कोड बताना है। वे पहले में कॉमन है और दूसरे में कॉमन है, इसके अलावा कोई भी वर्ड कॉमन नहीं है। तो पहले और दूसरे में कॉमन क्यू कोड क्या है? आप कहोगे सर के और क्यू कॉमन है। क्या है? के और क्यू। तो ऑप्शन नंबर बी आपके सवाल का सही उत्तर है। आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है। मेरा दुश्मन, जोधपुर, महाराज राज, रितु वॉकर, वैष्णवी, मंथन, विजेंद्र, रूबी, मिस जैन, शांतिलाल और इसी तरीके से कुल 73 लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है। क्लियर है भाई? लोग वेट करते हैं, जब आप बोलोगे तब ये लोग करेंगे। अच्छा कोई बात नहीं बेटा, भगवान सब देख रहा है, ईश्वर है कि नहीं। आप भी कोई बहुत उम्दा काम करोगे ना तो आपको बहुत अच्छे से लोग देखेंगे उम्दा काम करते हुए, लेकिन उसके बाद जब आप काम करके हट जाओगे लोग मुंह फेर लेंगे, आपको अप्रिसिएट भी नहीं करेंगे, तब देखना आपको कैसा लगेगा। ठीक है भाई, तब आपको फीलिंग आएगी और तब मेरी बात याद आएगी आप कि हमने भी तो पसंद नहीं किया था, तो हमारे साथ भी ऐसा ही हो रहा है। जो जैसा करेगा वैसा भरेगा, तो कंफर्म। बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। बोलो भाई, इस क्वेश्चन का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ, जल्दी जल्दी बताइए भैया, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। बोलो। बोला गया प्लस और माइनस को इंटरचेंज कर दो और इंटू और डिवाइड को इंटरचेंज कर दो और बताओ वैल्यू क्या आएगी। आपने 11 डिवाइड की जगह इंटू 4, प्लस की जगह माइनस 8, इंटू की जगह डिवाइड 2, माइनस की जगह प्लस 1, 11 इंटू 4 44, माइनस 4 प्लस 1, 45 में से अगर मैं 4 माइनस करूं तो कितना आएगा, 41 आएगा ना। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। मंटन, संदीप, अजीत, शिखा, रितु, शिवांश, वॉकर, हेमंत, सृष्टि, आभा और इसी तरीके से कुल 56 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, इस सवाल का उत्तर बताओ क्या आने वाला है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या आने वाला है, फटाफट ट्राई करिए भाई।
बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है? इस सवाल का उत्तर बताइए क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? बोला गया है L, R, U और P को लिखा जाता है R, X, A और V। 12 है, ये 18 है, ये 21 है, ये 16 है, ये 18 है, ये 24 है, ये 1 है और ये 22। 12 से 18 प्लस 6 हुआ, 18 से 24 प्लस 6, 21 से प्लस में 6 करेंगे 27, 27 का मतलब 1 होता है, और 16 और 6 कितना हुआ 22। तो आपसे पूछा किसके बारे में गया है? H, N, Q और L के बारे में। 8, 14, 17 और 12, सब में क्या जोड़ना है? 6 6 जोड़ना है। 8 और 6 14, 14 पे N आएगा, 14 और 6 20, 20 पे T आएगा, 17 और 6 23, 23 पे W आएगा, और 12 और 6 18, 18 पे R आएगा। NTWR अपने क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जो कि है ऑप्शन नंबर बी में। तो आपके क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा प्यारे दोस्तों? बी ऑप्शन होगा। 77% लोगों ने आंसर दिया है। दुश्मन, रूबी, अनस, विवेक, मैथ्स, अनुज, हेमंत, दरकेश, स्नेहा, आयशा, सुकृति और इसी तरीके से कुल 57 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, चलो अगला क्वेश्चन जरा करके बता दो, देखते हैं कितने लोग इस सवाल का उत्तर बता पाते हैं। एक बार अगले क्वेश्चन का आंसर करके बताइए, फटाफट बताइए क्या आने वाला है इस सवाल का उत्तर, फटाफट बताइए भाई क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर बता पाते हैं, कितने लोग इस सवाल का उत्तर निकाल पाते हैं, ये देखने वाली बात है। एक बार फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। फटाफट सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करेंगे भाई। क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर, बोलो फटाफट बताओ भाई क्या आएगा। देखो अगर मैं आपसे कहूं सर कि 13 और 15 को जोड़ दें कितना हुआ 28, और 28 को 4 से भाग दे दें तो कितना आएगा 7 आएगा। ऐसे देखो 9 प्लस 11 कितना होता है बाबू 20, और 20 को 4 से भाग दे दे तो कितना आएगा 5। तो आप कहोगे 24 और 16 कितना होता है सर 40, 16 प्लस 24 कितना होता है भैया 40, 40 को 4 से भाग दे दोगे कितना आएगा 10। इसका मतलब पहला ऑप्शन ही करेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए ही इस सवाल का सही उत्तर है। Option number A is correct answer. ठीक है भाई, 53% लोगों ने आंसर दिया है। दुश्मन, रूबी, शीतल, हेमंत, विवेक, घसीटाराम, शिवांश, नेहा, खुशी, अनुज और इसी तरीके से मात्र 35 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। क्लियर है भाई? चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपके सामने है प्यारे दोस्तों, जरा इस सवाल का उत्तर बताओ क्या आने वाला है। फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। करो भैया ट्राई। सर ऐड का कुछ करो, मुझे कैसे, मुझे तो पता ही नहीं चलता ऐड आ रहा है। चलो मैं देखता हूं, बात करूंगा आज। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है दोस्तों, फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। आप कहोगे सर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हो रहा है ना, ये वाला पोर्शन यहां गया, फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हुआ, फिर एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज जब रोटेट होगा तो प्यारे दोस्तों यहां पे बनेगा, ऑप्शन नंबर सी में बनेगा, ऑप्शन नंबर सी में। ए तो बिल्कुल गलत है, बी बिल्कुल गलत है और डी गलत है, क्योंकि ये पूरा का पूरा शिफ्ट यहां, ये वाला ढक्कन खुलना चाहिए लेकिन खुल गया इसके विपरीत साइड में, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है भाई। वॉकर, वैष्णवी, शिखा, विजेंद्र, मैथ्स, जोधपुर, धर्मेंद्र, स्नेहा, सोनाक्षी, आयशा और कुल 66 लोगों ने सवाल का सही आंसर दिया है भाई। ठीक है भैया, क्लियर क्लियर क्लियर? अरे बोल तो दो। अगर क्लियर है तो अगला सवाल आपके सामने है, एक बार फटाफट इस सवाल का उत्तर बताओ क्या आने वाला है। इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट बताओ, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। सारे दोस्त ट्राई करो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करिए भाई। सारे के सारे दोस्त इस सवाल का उत्तर निकालने की कोशिश करिए भाई, बोलो। और भाई साहब देखो इतनी जबरदस्त तरीके से आप लोग उत्तर दे देते हैं, सवाल आया नहीं कि आपका ऑप्शन आ गया। या तो आप बहुत ही ज्यादा ब्रिलियंट हो गए हैं, या तो धुआंधार तुक्का मार रहे हैं, आपको रोकने वाला भी कोई नहीं है तुक्का मारने के लिए। इस तरीके से आप तुक्का मार रहे हैं कि जीवन में तुक्का ही एकमात्र उद्देश्य है। ठीक है भाई, तो अगर ऐसी बात है तो बहुत गलत बात है भाई, आपको सवाल को सॉल्व करना चाहिए क्योंकि एग्जाम में सॉल्व करना ही पड़ेगा। और अगर नहीं, अगर आपकी भाई कैलकुलेशन इतनी जोरदार हो चुकी है तो भाई सैल्यूट है आपकी कैलकुलेशन पे, एसएससी वाले रोक नहीं पाएंगे आपको, है कि नहीं? देखो जरा ध्यान से, ये 19 है, ये 21 है, ये 20 है, +2 और ये -1। ये देखो 4 है, 7 है, 5 है, +3 और -2। ये क्या है भाई, 23 है, 25 है और 24 है। आप कहोगे सर +2 और -1, अगली बार में देखो 6 है, 8 है, 7 है, वापिस कहोगे सर +2 और -1, तो बताओ इसमें ऑड हो क्या गया? ऑप्शन नंबर बी हो गया। क्यों? क्योंकि इसमें +3 -2 का गैप चल रहा है, बाकी सब में +2 और -1 का गैप चल रहा है। ठीक है, 80% लोगों ने आंसर दिया। जोधपुर, वैष्णवी, महाराज धीराज, अनुज, सुकृति, स्नेहा, हेमंत, विवेक, आभा और विनीता का आंसर सही है। कुल 68 लोगों ने सही उत्तर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत जबरदस्त। तुक्का ही सही हो जा रहा है तो सही करने की क्या जरूरत है, ये भी बात सही कह रहे हो तुम, ठीक है। लेकिन हर एक देखी हुई चीज जरूरी नहीं है कि वो आपके लिए फायदेमंद हो, कई बार नुकसानदायक भी होती है, है कि नहीं? तो पहली बार में जो चीज पसंद आ जाए, बहुत पॉसिबिलिटी होती है कि वो आपको बहुत तकलीफ देने वाली है, ठीक है। और तकलीफ मिलती भी है आपको, बाद में महसूस होता है आपको। बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आएगा? बोलो भाई, क्या आंसर आने वाला है इस क्वेश्चन का? बोलो भाई, फटाफट बताइए क्या आंसर आएगा इस क्वेश्चन का। इस सवाल का उत्तर जिसने दे दिया, मैं मान जाऊंगा कि भाई साहब उसकी तैयारी बहुत ही सुपर लेवल पे चल रही है। इस सवाल का उत्तर जिसने भी सही दे दिया, मैं ये जरूर मान जाऊंगा कि उसकी तैयारी बहुत ही सुपर लेवल पे चल रही है, शानदार तरीके से चल रही है। बोलो भाई, बोलो भाई, बोलो भाई साहब, क्या आंसर आने वाला है इस सवाल का? देखो एक दोस्त ने आंसर दे भी दिया, बोला सर 20 का स्क्वायर इंटू 3 कर दो, तो सर 400 इंटू 3 किया कितना आएगा? 1200। 28 का स्क्वायर सर इंटू 3 कर दो, तो 28 का स्क्वायर सबसे पहले हम निकाल लेते हैं, तो 8 अटे 64 कितना बना 4, 8 दूना 16 और 6 22, और 2 अटे 16, 2 दूना 4 और 1 5, 4 8 और 7, 784, और 784 इंटू 3 करेंगे, 4 3 12, 3 अठे 24 और 1 25, और 3 सते 21 और 1 2 23, 2352 आ रहा है भाई। तो अगला देखो 50 का स्क्वायर इंटू 3 करना है, तो 2500 इंटू 3 करोगे तो कितना आएगा? 7500 आएगा। Then right answer is option number B. Right answer क्या है बाबू? ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है भाई, 90.91% लोगों ने आंसर दिया है। शिवानी, शिखा, मंटन, वैष्णवी, अजीत, स्नेहा, खुशी, आयशा, सुकृति, सुनिक्षा, और 70 लोगों ने इस सवाल का सही उत्तर दिया है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। ठीक है भाई, क्लियर है? चलो अगर क्लियर है तो अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, जरा इस सवाल का भी आंसर निकालने की कोशिश करिए। फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। बोलो भाई, फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। करिए भाई ट्राई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? बोलो क्या आने वाला है इस सवाल का उत्तर। देखो 9 से 45 तो 5 गुना है सर, और 540 से 1080 2 गुना है, कहीं घट तो नहीं रहा है। अगर मैं इंटू 4 कर दूं तो 45 दूना 90, 90 दूना 180 होगा, और 180 इंटू 3 18 3 54 540 आएगा। इसका मतलब इंटू 5 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 हो रहा है, तो आंसर आपका आने वाला है 180। ऑप्शन नंबर ए आपके सवाल का सही उत्तर आने वाला है। महाराज धीराज, मंथन, दुश्मन, मैथ्स, विवेक, धर्मेंद्र, देवदत्त, अनुज, हेमंत, वॉकर और इसी तरीके से कुल 57 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, 57 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। और ध्यान से देख लीजिए, अभी सेंचुरी भी पूरी नहीं हुई है, 150 के आसपास लोग आके टिके हुए हैं, लेकिन सेंचुरी पूरी नहीं हुई भाई साहब। ठीक है, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलो। अब ये तो मुझे नहीं पता है योगेंद्र क्यों, बोलो इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलो फटाफट। S into T का मतलब क्या हुआ? देखो S into T का अर्थ है एस टी की बहन है। S कौन है बाबू? T की बहन है। T plus U का मतलब है टी यू का पति है, तो यू कौन होगी? पत्नी होगी। U minus we का मतलब है you we की मां है, और V division W का मतलब है वी डब्ल्यू का कौन है? भाई है। यही तो बनेगा फिगर। आपसे पूछा गया है S का W से क्या संबंध है, इसका मतलब एस डब्ल्यू का कौन है, तो आप कहोगे W के पापा की बहन है। बोलो हाँ या ना, W के पापा की बहन, W के पापा की बहन, तो इसका मतलब आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है भाई, 64% लोगों ने आंसर दिया है सिर्फ अभिषेक, संदीप, विजेंद्र, शिवांश, चंचल, वैष्णवी, मौसम, हेमंत, खुशी, सीमा और इसी तरीके से कुल 44 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है।
थोड़े इजी क्वेश्चन लाओ, मुझसे नहीं होते टफ क्वेश्चन। सबसे पहले तो टफ की स्पेलिंग सही से लिखना, और उसके बाद मुझसे की भी स्पेलिंग सही से। चलो मुझसे तो मैं मान लूंगा कि ये इनफॉर्मल वर्ड है, लेकिन कम से कम टफ की स्पेलिंग तो सही लिखो। आगे cpo का एग्जाम है, 200 नंबर और प्लस 50 नंबर, 250 नंबर का तो सिर्फ और सिर्फ अंग्रेजी है उसमें, और स्पेलिंग मिस्टेक से कम से कम 5 सवाल आएगा। अगर वहां टफ की स्पेलिंग आ गई तो भैया अगर ये टफ लिख दोगे तो आपका तो काम हो लिया। ठीक है भाई, अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में दूंगा मैं। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ फटाफट, क्या आने वाला है। इस सवाल का उत्तर बताइए क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए भाई, बोलो। आपसे क्या बोला गया है? All cats are predator. Cat की वैल्यू यहां 50 है, यहां 100 हो गई, गलत है। ठीक है, बोला गया all eagle are tiger. Predator आपस में मिल नहीं पाएंगे क्योंकि दोनों की वैल्यू 50 है। इसका मतलब ईगल और टाइगर एक साथ नहीं आ सकते, दोनों गलत है। Both conclusion 1 and 2 do not follow. Option number A इस सवाल का सही आंसर है। Option number A is the correct answer. Vaishnavi, Sneha, Anuj, Yogendra, Ayesha, Jitendra, Miss Jain, Abha, Sahil, Vijender और इसी तरीके से कुल 45 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। ठीक है, क्लियर है भाई? चलो अगला सवाल देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं इस सवाल का उत्तर। देखने वाली बात है कि कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। करो भैया ट्राई, एक बार फटाफट ट्राई करो, फटाफट ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, इस सवाल का उत्तर क्या आएगा। और मुझे ये पूरा यकीन है कि भैया reasoning सीखो ना सीखो, अंग्रेजी पे ध्यान जरूर देने लग जाओगे, खासकर स्पेलिंग पे आप लोग, है कि नहीं? ठीक है भाई। और एक कोई दोस्त है जो वीडियो देख नहीं रहा या सवाल नहीं कर रहा, बस वो लाइक कर रहा है, लाइक हटा रहा है, लाइक कर रहा है, लाइक हटा रहा है। बाबू डिसाइड कर लो जीवन में क्या करना है, लाइक करना है कर दो, नहीं करना है हटा लो। इतना कंफ्यूजन क्यों? अभी चलो कंफ्यूजन है तो ठीक है, ब्याह शादी के बाद अगर कंफ्यूजन हो गया तो बड़ी समस्या आएगी जीवन में, है कि नहीं?
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, बोलिए भाई। देखो सुकृति कह रही है एक जाएगी दूसरी आएगी, ऐसी किस्मत है उसकी अगले की, जो लाइक कर रहा हटा रहा कर रहा हटा रहा, ऐसी किस्मत है। ऐसी किस्मत बहुत ही बिरले लोगों को, मतलब सारे लोग माल्या थोड़ी बन जाते हैं, है कि नहीं? बहुत पूरे भारत में एक ही माल्या है। आप अपने आप को कंपेयर करने की कोशिश ना करें, और करोगे तब भी हरामखोर हो, आपको नहीं करना चाहिए। एक पे ही टिक के रहो। देखो 1 2, उसके बाद कोई ये भी रेक्टेंगल गिन लेगा, भैया इसमें भुजाएं बहुत सारी हैं, है कि नहीं? 2 के बाद ये कौन है, 3 नंबर, ये 4 नंबर, ये 5 नंबर, और 5 के बाद अगर इन दोनों को मिला दे तो ये 6 नंबर। 6 के बाद 1 2, 2 प्लस 1 3, 6 और 3 9 नंबर, 9 के बाद एक ये पूरा बड़ा वाला 10 नंबर, और 10 के बाद एक ये छोटू 11 नंबर। इसके अलावा और कहीं भी आपको रेक्टेंगल नहीं दिखाई दे रहा। आंसर आएगा option number C, 11 is the correct answer. ठीक है भाई, 50% लोगों ने सिर्फ आंसर दिया, मुझे पूरा भरोसा था। संदीप, जोधपुर, मंटन, हेमंत, सोनाक्षी, आयसा, मौसम, अनुज, खुशी, काजल, ओयो, खुशी। ये बार बार भाई अपना नाम चेंज कर लो यार, बार बार तुम्हारा नाम ओयो निकलता है, है कि नहीं? कुल 38 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है, क्लियर है भैया? बोलो क्लियर है? चलो अगर क्लियर है तो अगला सवाल दोस्तों एक और आ गया आपके सामने, फटाफट बताइए इस सवाल का आंसर क्या आने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। आप किसी भी नाम से बुला लो, अरे ओयो से भी खुशी मिलती है एक तरीके की, है कि नहीं? मतलब नाम सुनने से। बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ, बोलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। 150 के आसपास लोग पहुंच चुके हैं, 82 लोगों ने पसंद किया है। बार बार बोलता रहूंगा या बार बार नहीं बोलना चाहिए, चलो नहीं बोलूंगा बार बार कि 82 लोगों ने पसंद किया है। ठीक है भाई, बताइए इस क्वेश्चन का उत्तर क्या आने वाला है। ऑप्शन बहुत ध्यान से देखना, बहुत सारे लोग यहां ऑप्शन में ही गलती करेंगे। आप कहोगे सर 7 दूना 14 और प्लस में 5, 11 दूना 22 प्लस में 8, 14 दूना 28 प्लस में 11, कुछ नहीं मिल रहा।
अगर मैं ये करूं इंटू 3, 7 3 21 माइनस 2 19, इंटू 3 माइनस 3 कितना होगा 30, 14 से 39, 14 इंटू 3 माइनस 3, 42 में से 3 गया 39, 17 इंटू 3 51 माइनस 3 कितना होगा 48। ठीक है, तो आपके सामने कौन सा दिख रहा है? ऑप्शन नंबर 1 और दिख रहा है और एक कहा है ऑप्शन नंबर सी में, तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी। आंसर क्या आएगा भैया? Option number C. इसीलिए मैं कह रहा था बहुत ध्यान से देख लो, 38% लोगों ने ऑप्शन नंबर ए आंसर दिया है। दुश्मन, महाराज धीराज, आरिफ, मंथन, रितु, रुखसार, घसीटाराम, सोनाक्षी, रूबी, हेमंत और इसी तरीके से 39 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। ठीक है भाई, अरे क्लियर है? अगर क्लियर है तो चलो इसी बात पे अगले क्वेश्चन का आंसर और बता दो फटाफट, क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ जरा, बताओ इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। सारे के सारे दोस्त ट्राई करेंगे इस क्वेश्चन का उत्तर निकालने की कोशिश करेंगे। भाई साहब देखो ये 7 है, ये 10 है, ये 13 है, ये 16 है, तो अगला 19 होगा कि नहीं होगा? और 19 पे क्या आता है? एस किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर बी में। क्या बताओ आगे चेक करने की जरूरत थी? आप खुद बता दो क्या आगे चेक करने की जरूरत थी क्या? नहीं थी ना। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो गया है। Option number B is the correct answer. ठीक है भाई, 97% लोगों ने आंसर दिया। दुश्मन, जोधपुर, अनुज, रितु, मैथ्स, शिवांश, विजेंद्र, मंटन, विवेक, अननोन और इसी तरीके से कुल 73 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, सोनिक्षा कह रही है कि सर आज मन नहीं लग रहा गुरुजी, तो बताओ आपके मन लगाने के लिए क्या किया जाए? या फिर आप, मैं तो कुछ कर नहीं पाऊंगा, खैर आप ही कुछ ऐसी सुविधा देखो जिससे आपका मन लग जाए, है कि नहीं? बाहर जाओ, घूम के आओ, रोड पे जाओ, 10-5 लोगों को देखो, शकल देखो उनकी कि उनकी शकल कितनी अच्छी आपसे है, कितनी बुरी आपसे है। ये भी एक मन लगाने का तरीका होता है। आदमी अपने आप को देखता है, शकल अपने आईने में देखता है, फिर बाहर जाके लोगों की देखता है, आपस में मिलाता है कि चलो मैं कितना अच्छा, वो कितना अच्छा। तो इस तरीके से भी मन लगाया जा सकता है, है कि नहीं? वरना आसपास अगर पानी वानी वो नदी वदी हो तो जाओ, 200-400 पत्थर रख लो अपने पास और एक एक करके मारो पानी में। देखो आइंस्टीन बनने का पूरा जुगाड़ बता रहा हूं मैं आपको। अगला सवाल आपके सामने है दोस्तों, इस सवाल का उत्तर बताओ क्या आने वाला है। मन नहीं लग रहा, बताओ भरी जवानी में मन नहीं लगेगा, किसका नहीं लगेगा बताओ? मन तो लगना ही चाहिए। बोलो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या आने वाला है, फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है।
बोलो भाई बोलो। बोला गया we division P का मतलब है वी पी का पिता है। वी कौन है भाई? पी का पिता है। P minus F का मतलब क्या है? पी एफ का पति है। पी कौन है? एफ का पति, तो एफ पत्नी होगी। एफ प्लस जी का मतलब है एफ जी की बेटी है। और जी इंटू सी का मतलब है G is the brother of C. G किसका भाई है? सी का। बोला गया पी जी से किस प्रकार संबंधित है? पी कौन है? जी का दामाद है। कौन है? बेटी का हस्बैंड है, दामाद है। तो आंसर आएगा कौन? बेटी का पति। Option number C. Option number C आपके सवाल का सही उत्तर है। Option number C is the correct answer. ठीक है भाई, 74% लोगों ने आंसर दिया। विजेंद्र, हेमंत, शिवांश, नुसरत, माइकल, शिखा, आयशा, काजल, सुकृति, मौसम और इसी तरीके से कुल 53 लोगों ने क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। क्लियर है भाई? चलो अब बढ़ जाते हैं हम अगले सवाल पे, देखते हैं इस क्वेश्चन का उत्तर कितने लोग दे पाते हैं भाई। फटाफट बताओ इस सवाल का उत्तर कितने लोग दे पाते हैं, ये देखने वाली बात है। फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। बोलो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है, इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, बोलो भाई, कैसे हम इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं, फटाफट बताइए। बोला गया स्टार, मून, सैटेलाइट, प्लेनेट। सबसे पहले तो आपको सन का कोड निकालना है, ये दिमाग में रहे। सन कहीं पे कॉमन दिखाई दे नहीं रहा है तो उसके अगल बगल वाले को हटा देते हैं। सबसे पहले हमने हटाया सैटेलाइट और प्लेनेट को। देखो सैटेलाइट प्लेनेट पहले वाले में और लास्ट वाले में कॉमन है, और पहले और लास्ट में कॉमन कोड क्या है? आप कहोगे पिट रिट किट सिट निट और पिट सिट निट। तो यहां पे NIT common है और क्या कॉमन है? PIT common है, तो इसे आप हटा दो। ठीक है, ये सैटेलाइट प्लेनेट आपने हटा दिया और निट हटा दिया। ठीक है भैया, अब आपके पास क्या कॉमन बच गया है? मून। मून पहले और दूसरे में कॉमन है, तो पहले और दूसरे में कॉमन कोड क्या है? Kit sit.
SIT, SIT यहां भी कॉमन है, SIT यहां भी कॉमन है, ये भी हटा दिया। अब क्या बच गया बाबू? अब आपके पास बच गया है क्या बोलो? अब आपके बस बच गया है स्टार। स्टार कहां कॉमन है? स्टार यहां पे कॉमन है, देखो ये स्टार है और ये स्टार है। अच्छा, कॉमन कोड क्या है आपके सामने? CIT RIT, RIT common है, RIT हटा दिया। अकेला एक ही कोड बच गया है इसके लिए, ठीक है भाई, एक ही कोड बच गया है सन के लिए, और वो कोड क्या बचा है? किट। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। आंसर क्या आएगा? Option number A. Hemant, Khushi, Khushi, Kajal, Ayesha, Mausam, Anuj, Ghasitaram, Shivansh, Walker, और इसी तरीके से कुल 54 लोगों ने सवाल का सही उत्तर दिया है। ठीक है भाई, अरे क्लियर? अरे बोल दो ना, क्लियर है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए रहा एक प्यारा सा होमवर्क। आप सवाल का उत्तर देते नहीं हो कमेंट बॉक्स में, लेकिन बावजूद उसके मैं डेली आपको होमवर्क देता हूं, ठीक है। देखते हैं आप कब तक नहीं देते हैं और देखते हैं कब मैं मान जाता हूं कि मैं आपको होमवर्क ना देता, ठीक है भाई। तो ये आपके लिए होमवर्क है, आशा करता हूं कि आप सारे लोग देंगे इस सवाल का आंसर। पेपर नंबर 2 को हमने बहुत ही शानदार तरीके से सॉल्व कर लिया, ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पेपर नंबर 2 को सॉल्व कर लिया है दोस्त। और आज के लीडर बोर्ड पे नजर डाल लेते हैं एक बार। हेमंत, आयशा, आभा, शिवांश, खुशी, वॉकर, वैष्णवी, अनस, नेहा और अनुज, ये टॉप 10 लोग हैं। बाकी लोग अपना अपना रैंक देख लीजिए, कौन किस प्लेस पे आया है। बहुत कम लोगों ने उत्तर दिया है, बावजूद उसके जितनों ने उत्तर दिया है बहुत बढ़िया उत्तर दिया है। और ऐसे ही हंसते मुस्कुराते, एक दूसरे से मजाक करते और एक दूसरे की तफरी करते हम मिलेंगे आपसे कल तीसरी क्लास में। प्यारे दोस्तों, 139 लोगों ने आंसर दिया है, तीसरी क्लास में मिलेंगे आपसे और आशा करता हूं कि आप इसी उत्साह से तीसरी क्लास में, मतलब पेपर नंबर 3 को भी बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर रहे होंगे, ठीक है भाई। तो आज के लिए देखो अभी तक सेंचुरी पूरी नहीं हुई है। इच्छा अगर आपकी हो कि क्लास खत्म हो चुकी है, इसके बाद इच्छा हो तो आप मुझे बता देना, ठीक है। और आप कमेंट बॉक्स में सवाल का आंसर जरूर दीजिएगा और यह भी बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी मिलेंगे कल की क्लास में और आज रात 8 बजे वाली क्लास में, जहां पे मैं आपको एक नया टॉपिक पढ़ाऊंगा। तो आज मिलते हैं 8 बजे, ठीक है भाई, और मिलते हैं कल तीसरे पेपर के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय हिंद।